कि यहां जो आप लगातार देख रहे हैं समढ संग के पैन गोल्डन रूज दस विने दस नियां पहला है केवल समढ जिसको हम हमें दो-3 दिन पहले एक्सक्रेंट किया जिसका वीडियो आज लग गया जाए दूसरा आज होगा चंदा कभी नहीं यारी समढ संग चलता है व्यक्तिवाद संखनबाद प्रधानबाद अध्यक्षबाद कुछ नहीं चलता है पांच्वा है से मंधा संग में पदःश्ट मंच माला कभी नहीं छटा है संद संग का किसी भी तरीके से कभी भी कोई रहिष्ट detention या पंजी करण कभी नहीं साथवा है संग गाती से सबसे उपर जो संग के आदेश हैं वो सबसे उपर होते हैं आठवा है संग राजनीती में कभी नहीं जाएगा नौमा है संग घातक की बापसी संग में कभी नहीं जो संग घात करेगा संग को तोड़ेगा उसकी बापसी संग में कभी नहीं दसमा है उपरोग तो नो विने संग का आधार है ये ना कभी बद्दे जाएंगे ना कभी खतम किये जाएंगे और ना ही कभी अमानी किये जाएंगे मतलब ये जो दस के दस नियम हैं और विने हैं ये ऐसे नियम हैं जो समण संग का प्रियम्बल हैं और ये आज ठीक तेरे महिने और एक दिन की कड़ी मशक्त के बाद बहुत जादा मेहनत के बाद हाउस के अंदर मैजॉर्टी से पास होते होते यहां तक फिल्टर होते होते आए हैं जिसमें सभी की भागेदारी रही जितने भी समण हैं सभी ने इन नियमों को बनाया और पास किया और सभी इसकी रक्षा के लिए पूरी तरह से त्यार रहते हैं ये वो नियम है जो अगर बदलेंगे तो समण संग समण संग्ठन बन जाएगा खतम हो जाएगा ये वो नियम है कि अगर जराबी इनको कोई अमान्य करेगा तो ये सारा का सारा सिस्टम समण संग का कॉलैप्स हो जाएगा गिर जाएगा खतम हो जाएगा इसका जो दूसरा नियम है समण संग पबलि चंद माने होती थी चंद को बाद में संसकाइद करके केने लगे इक्षा यादि चंद माने है कि आपकी इक्षा क्या है आपकी क्या मर्ची है आप क्या करना चाहते हैं तो चंद का मतलब इक्षा हो गई कि जो इक्षा है और चंद से चंद को बोट बुला करते थे बाद में बुद्ध के समय जब बुद्ध ने प्राधिकन बनाया और बाद में इस चंद का चंद हो गया और चंद से चंदा हो गया और बाद में चंद का स्वचंद हो गया स्वचंद का मतब है निज इक्षा से यानि कि जो किसी को कुछ निज इक्षा से दे या कोई काम करे या कोई बात करें तो सचंद हो गया इसको सचंद वातावरण भी बोलते हैं कि ऐसा वातावरण जो पूरा दिल को खुश करने वाला हो जो अच्छा हो जो अच्छा लगता हो तो यह जो चंदा सब्द है यह पाली में नहीं मिलता पर पाली में चंद मिलता है पर चंद का चंद होते ह हुए तो होते चंदा बन गया और यह चंदा हमारे लिए जहर बन गया बहुत सारी बातें बहुत सारी चीजें समण संग्ने जो बताई हैं कियें उनमें दूसरे नंबर की यह बात है जो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है और यह ऐसी बात है कि भई तुमने चंदा बंद कराने की अपील क्यों की है क्यों समण संग्न चंदा लेने और ना देने की बात करता है तुम को नहीं लेना है तो मतलो पर हमारा क्यों बंद करते हो तुमारी वज़े से हमें लोग पैशे देने में बंद कर दिया और वो तुमारा नाम लेते हैं कि यह समढ़ संग वालों ने कहा है चंदा ना लेंगे और ना देंगे तो मैं समझ गया कि यह गुस्षे में है आदमी कोंकि इसका जो चंदा बंध हुआ है यह उस चंदे को साज़निक से व्यक्तिकत बना चुका है यानि जो पब्लिक का पैसा है उससे ये व्यक्तिकत पैसा बना चुका है इसलिए ये मेरे को गाली बक्रा है अगर ये साध्यूनिक चंदा लेता होता और साध्यूनिक काम की आता तो ये मेरे को गाली नहीं बक्रा ऐसी गाली किसी भी समण संगी को आप समण संगी हैं तो चंदा जो होता है सबसे पहले यह देखें कि चंदा बुद्ध के समय में कैसे होता था क्योंकि बुद्ध के समय में भी काम चलता था और बुद्ध ने भिक्कु संग और भिकुनी संग बनाए और भिकु संग और भिकुनी संग कोई काम नहीं करता था बुद्ध ने उनको कोई काम करने के लिए वैसे तो वह बहुत काम करते थे बड़ी मेहनत करते थे अपनी जौंपिया बनाते थे अपने लिए टौलेट बनाते थे अपने रास्ते साफ करते थे जंगल साफ करते थे जाकर एक पूरा बैठने का सिस्टम बनाते थे अपना कप थी कि समाज को पढ़ाना समाज को समझाना समाज को जागरूप करना यही उनका काम था और इस पढ़ाने के और जागरूप करने के बदले में उनको खाना लेने का नियम बुद्धने बनाया यानि कि उनको सोना नहीं ले सकते थे रजत नहीं ले सकते थे चांदी नहीं ले सक सकते थे उस समय रुपिया नहीं था पर कोई ऐसी कीमती चीज नहीं ले सकते थे और खाने का भी नियम यह बनाया कि पहले आप पढ़ाओगे उस दरवाजे पर खड़े रहोगे वह खाना देता है तो ठीक है नहीं तो दूसरे दरवाजे पर जाओगे और उससे खाना मांगो सफिशेंट जितना खाना पूरा चाहिए वह को के लिए उतना मिल गया बापिस आजाओगे और हर एक खाने को एक ही बतन में डालोगे उसमें खाने को मिक्स करके खाओगे चाहिक किसी ने कुछ भी दिया है खाने का और पांच घरों में खाना नहीं मिला तो उस दिन को नहीं ले देशकता ऐसा नियम बनाया फिर भी उनके जो कपड़े वगरा होते थे वो दान वगरा में आते थे जो संगो को दान मिलता था तो उसका भी नियम बनाया कि जतना भी जो भी दान देता है वैसे तो उनका नियम था कि जो कपड़ा उनको कूड़े पर पड़ा ह कपड़ा जो बेकार जिसको लोग फैक देते हैं उसको उठा देते थे उसको फिर वो इसको पहना करते थे उसको चीवन चादर बोलाता बुढता दे उसको. कोई भी भिकूर कितना भी दान आवे उसको अपने पास नहीं दख सकता वो एक store room था जहां पर वो जमा होता था आनंद उसके manager थे और उसका नियम बनाया कि एक भिकूर दो जोड़ी से ज़्यादा चीवर नहीं दख सकता एक दोके सुखाने के लिए और पैनने के लिए और अगर चीवर पुराना होता है तो उसका चादर बनाना पड़ेगा औरने की बिच्छाने की जादा पुराना होता है तो पर्दा बनाना पड़ेगा ख्रिकी का दर्वाजे का जादा पराना होता है तो तौलिया बनाना पड़ेगा और जादा पराना होता है तो फिर उसका जो पैर पहुंचने का जो नीचे पाइदान है वो बनाना पड़ेगा और उसके बाद अगर और भी जादा पराना होता तब तक भी वो इसका इस्तमाल करते थे ये वहां इस्टोरूम का नियम था और किसको कितने चीवा कहीं मिले हैं अगर दान में तो सारे के सारे वो इस्टोरूम में जमा कराने होते थे यानि जो दान होता था वो संग का दान होता था व्यक्ति का या भिकू का दान नहीं होता था, वो उसको संग में जाके जमा कराना पड़ता था, ऐसा नियम था, इसलिए यहां जब हम खाना इखटा करते हैं, तो वही संगदान की प्रंपरा है, यानि खाना कोई भी कुछ भी लाए, चाहे चार परांठे लाए, या छे लाए, या आठ लाए, या खीर लाए, या है, उतरा ठीर, और सारे मिलके खाते हैं, और अगर कम कहना है, तो कम कम खाते हैं, और अगर जादा है, तो पूरा खाते हैं, और बच जाए तो उसको किसी को दान कर देदेदेगे, वही नियम यहां समझसंग के अंदर apply हुआ है, और वही नियम खार की sharing में हैं कि के र मैं जाएंगे तो मिल बैठके आएंगे मिल बैठके जाएंगे बरावर का पैसा देंगे जिसकी कार है उस पर बज़र नहीं बढ़ना चाहिए यह सारे नियम वही पुराने नियम है जो चलते आ रहे हैं तो यहां जो हम सिस्टम पुराना सिस्टम है वही पुराना सिस्टम यहां है क्योंकि हम भिकु नहीं हैं हम उन बुद्ध से पुराने जो नियम है उन नियम पर आधारी चलते हैं क्योंकि हम गरस्त लोग हैं गरस्त वाले लोग हैं हमारे घर गरस्ती है तो हमारे नियम उसी हिसाब चलाने के पैसा नहीं चाहिए तो गल्दी पर समर्ष संग चंदा नहीं लेता ये बात की साही है समर्ष संग पब्लीक से चंदा नहीं लेता ये भी बाटständ संग के जो क्रचा खुद हुटा सब्सकी है वही पेटन है पुरावावावावाव संगदान होता है जबल जस्ति है किसी पर यहां नहीं थभपा चाल सकता है संगन का पैसा बहुत कीमती पैसा होता है। किसी का पर्सनलर खर्च हो जाए कोई दिक्टत ने पर संग में जो दाया हुँआ दान है वो बहुत सही तरीके से पुराने समय से जैसे इस्तमाल होता था जैसे चीवर के समय वैसे ही होना चाहिए तो यहां जो जब भी खर्चा आता है तो लोग उस खर्चे को बरावर बरावर शेयर कर लेते हैं जिसकी जितना अच्छा होती है और वो काम चला लेते हैं जैसे जूम का हमारा खर्चा है लगब कौने साथ हजार रुपे महिने का तो जूम का खर्चा जो इसके में स्पोक्स है वो इस पोक्स अपने आप जो पैसा देते हैं ख कुछ नदे दिया है और वो इसाथ बरावर हो गया यानि कि सब बरावर हो जाता है यहां कभी कोई एकाउंट बगरा नहीं को जाता है यह संग का नियम में इसलिए यहां चलता है और यह सारा पारदर्सी होता है, यह सारा लिखित में होता है और यह सारे जो एक्टिव मेंबर्स हैं, उनको नौलिज में होता है, वही पास करते हैं, वही अपने हाथ से खर्च करते हैं, वही सब कुछ तेह करते हैं, वही खर्टा करते हैं, इसके टीमें बन जाती है, जब भी कोई काम संग खुद करता है क्योंकि संग का कोई नेता विता तो है नहीं और नहीं संग का कोई नेता बनेगा तो संग में टेंपरेरी काम करने के लिए कमेंटिया बन जाती है कि ये इवेंट आया है तो इसको ये काम को मैं समाल लेता हूं ये काम को आप समाल लो ये काम को वो समाल ल लेगा इसलिए इतने दिन हो गए आज तेरे महीने पूरे हो गए तेरे महीने में पूरे देश देश के बाहर में एक आदमी ऐसा नहीं मिलेगा आपको जो यह कहता हो कि यह समर्ण संग की परची है यह समर्ण संगने मेरी परची काटी है यह समर्ण संगने मेरी तने पैसे मांगे हैं, या समझ समने चंदे के लिए ऐसा कहा है, या पॉलिक से ऐसा चंदा, एक, ना तेरे महने में आपको मिला है, और ना ही आगे तेरे सो साल में मिलेगा, क्योंकि ये संग ये संग खतम हो जाएगा फिर ये संग्ठन मन जाएगा जैसे 29 लाग संग्ठन और लेडी हैं जैसे हमारे 29 लाग टुक्रे समाज के हैं वैसे ही एक टुक्रा ये भी हमारा हो जाएगा पर ऐसा होगा नहीं क्योंकि इसमें जो संग्ठनों जैसा रिजल्ट चाहिए वो चले ज तो जो जो संगी हैं रुके हुए वो तो पक गए हैं पूरे जैसे एक आम पक जाता है और बड़े मिठास उनके अंदर आ गई है वो अपने काम में लगे पड़े तो यहां जो हमारा गोल्डन रूल है कि चंदा हम क्यों नहीं लेते और क्या कारण है चंदे क्या नुकसान है पहले यह संज़ए कि चंदे की बीमारी भारत में हमारे 39 लाख जो टुकड़े हैं जिन में 4 लाख एक्टिवेट टुकड़े हैं जिनको हम संग्थन कहते हैं जैसे बावा साथ की जैनती आ गई या बुद्ध की जैनती आ गई या उनका कोई वार्सिक सालना काईक्रम आ गया या कोई और काईक्रम आ गया तो उनका फिक्स पैटन है उनकी जो पर्षियां होती है वो साल दर साल फिक्स होती है या तो वो कूपन के रूप में होती है या साल पांसों देता है फिर बढ़ा के 600 देता है फिर 700 देता है वैसे करके वो लगातार यह प्रक्षिस चली आ रही है कि हर साल चंदा देना है वो लोग आते हैं और पैसे लोग देते थे सामान के रूप में चंदा यानि कि जब कोई पैसे नहीं देता या पैसे नहीं लेने होते हैं तो बड़े स्मार्ट तरीके से कहते हैं कि जी आप एक चावल की बोरी देदेना आप एक काम करो टेंट का खर्चा उठा देना आप एक काम करो जी डीजल देदेना आप एक काम कर है या कोई नेता है या कोई बड़ा आदमी है या कोई दलाल है वो आपका कोई काम कराएगा या कराने का वादा करेगा या आपने कोई काम किया है जैसे transfer है या posting है या अच्छी posting है या कहीं कोई appointment है या कहीं कोई जबिन का कोई बात है या कोई भी काम है वो व्यक्ति आपका काम करा देगा और काम कराने के बाद में exact time आने पर यानि के जो चौदे तारीक आती है चौदे जैनती है या बुद्ध की जैनती है या जो उसकी महापुरुशी कोई जैनती है या कोई बिन है या वो कुछ भी मना ले बंडारा बंडारा करने के नाम पे तो वो उनको याद रखता है के मैंने इस इस का काम किया है, यह यह मीरे पास वेक्ति आयाने के पास मैं फोड़ी आजः है और वह इस व्यक्ति के पास मैं फोन करता है, पर भी यह काईकर만ा क्रशा है, और आपके हिस्थे में एक लागा आज है। Kadhi यहीं सब कुछ वही टेह करता है,पकाम कराने का पैसा देके अपना हिसाब काड़ेता है ऐसा आमोमन होता है कि जो सुरू में ऐसा लगता है कि यहाद भी बहुत अच्छा है और इसने हमारा काम फ्री में कर दिया यहां फ्री में कोई काम नहीं करता समय आने पर वो अपनी पड़्ची और अपना ऊपर हमां भेज़ देते हैं और से पैसा ले लेता है और एक और कमाल का चंडा होता है फोटू छापने के बदले में चंडा यहां एक बहुत बहुत मिलते यह मिलते चिद्धीर है मैंने का जी मेरा फोटो चापके क्या करोगे मेरा कोई फोटो नहीं चापता हूं नहीं मुझे चपवाना है आप ठीकर नहीं नहीं आपका चापेंगे यह है वो है आप फोटो दे दे दीजिए और फिर करने लगे कि आप ना एक इस किताब को चलाने के लिए च्पवाने के लिए प्रवन्ध करिंए यानि फोटो चाप अंब है दस हजार रुबे ऐसे फोटू चापने वाले भिक्कू और ऐसे फोटू चापने वाले बहुत सारे लोग बिजनिसमेन हैं जो चापते रहते हैं एक लड़का मेरे पास आया जो उसने कहा जी के यह देखिए यह पर्चा है और इसमें जो बीच की जगे खाली है इसमें आगलेवार पैसे मांगेगा मैंने का भाई मेरा फोटू फोटू रहने तो मुझे नहीं चापना के राजी नहीं चापेंगे आप धंका इतना बड़िया वीडियो बनाते हैं आप चाप देना भाई कोई बात नहीं मैं तो समझता था फिर केना जी के वह 20,000 रुपे आप इसमया खर्चा आता है अगर आप किसी पहए पचा साम्य के फोटू देखते हो तो पहली लाइन का जो खर्चा है वह खर्चा 1,50,000 तक आता है यानि ताल कड़ोरा स्टेट्मिन के अंदर क कि लोक वो लगाते हैं उनके बड़े बड़े पर ते आते हैं वो हमारे पास भी आते हैं तो वह कहते हैं जी जो पहली लाइन का फोटो है वो एक लाक से लेके पचास जान है पहला फुटो चबबा है तो उसके दो लाग है यानि कि विशिश्टर्टिती बनना है तो एक लाग है हर चीज का मंच पे बैठने का भाशन देने का रेख मैं जब सरकारी करमचारियों के परिशंग में काम करता था तो वहां रैलिया हर साल होती थी और रैली निकालने वाले हमारे जो लोग थे इंका यही सिस्टम था तो वहth पैसे लिया करते थे तो कई जेव मैंसे अंदर वाली जेव मैंसे पैसे निकाल के देता था जो उसका हिस्सा था मैंने अपनी आँखों से देखा है बीस जार रुपे उससे मागे थे और जब उसे बोलने की वड़ास लगी और जब बोलने का चस्का लगा जब भाशन तेरे की बीमारी बढ़ गी उसकी तो उसने अंदर की जेव से निकाल के तुन्त बीस जार रुपे दिये वहां के जो पतादी काये थे उन्होंने फटाबट वो बीस जार गिने और उनको माइक लगा दिया जाव बोलो यह यह काम चलता है यह जो समाज है वैसी गटे में नहीं किया है आप सोचो के समाज वै ज़्यादा पैसा होता उसका नाम चपता है और उसका फोटो चपता है जो ज़्यादा पैसा देता है हर अभवार में यहाँ धंदा है कि यहा मिल लेखाते है और झाली नाम लिखवाना है तो तीसलाइब आप उस में काउंट कर सक्वेंगे पाप हमारी जो मौत हुई है और हमारे जो अधिकार गये है उन अधिकार और पहशे अधिकार फैसी नहीं गए, पर हम इतने ज़्यादा चंदेदे में घुसों गएं और पैसेवाजी में गुसआ और चंदा देते रहें कि अधितर कॉमन है क्योंकि चंदा दे के फोटो खिश्वाने वाले बड़े आराम दायक हैं वो कहते हैं कि हम समाज में जाएंगे लोगों की कुसामत करेंगे लोगों से बात करेंगे हम उनसे कहेंगे हमाला भाचन सुनने आओ हमें नहीं करना ये काम हम तो एक लाख रुप जाते हैं हमारा भाचन हो गोजाता है पबिक झाए भारुब पपलिक को पता ही डिक का हो गोंना पूरा भंद कर दे तो चंदा के धंदा और भाचना का धंदा तुरंट का तुरंट बंद हो जाए इसमें कहीं कोई दिक्तर है एक होता है पिचार के बंदे में चंदा क्या है हमारा फ्लेक्स लगा दो हमारा बोर्ड लगा दो हमारा चंदा ले लो या बीच में हमारा कर दो के जी फलाने आदमी जो है उनक flex board रहते हैं, या board में नाम रहते हैं, या नीचे उनी टेग लाइन रहती है, यह परिचार के बदले में चंदा चलता है यानी कि वेक्ति वहाँ मंच से अपना परिचार करवाता है, अपनी बात रखłaता है और इसके बदले में जो ओर्गनिजर हैं जो काम करने वाले हैं जो निता है उनको वहाँ पैसा मिलता है इसका एक होता है दवाब का धंता का डरा का चंदा यानि कि कोई पावर्फुल आदमी है और वह बहुत ज्यादा धवंग है या उसके हाथ में पावर है और मजबूरी में क्या वो बोलते हैं आपको चंदा देना ऐसे चंदे अदिकतर कुछ लड़के घटे हो जाते हैं सड़क पर जो कहते हैं कre हमें एक इमारत बनानी है हमें यहे जहां हेरर hope को इसमम होता है कि उपर कोई यानि कि जब वो कहते थे कि अगर तूना चंदा नहीं दिया तो तेरा सत्या नास हो जायगा तेरे बच्चों जायगा तेरा ऐसा हो जायएगा यह ती तर जो भिकारी लोग हैं या जो घरों में बावासावा से आते हैं ये बहरूपी है वो कहते हैं कि तेरा ये भला होगा तेरा ये भला होगा और नहीं देगे तो तेरा बुरा होगा ये मांसिक रूप से डरा के चंदा जगे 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 छोटी मातरा में बड़ी मातरा होता है और इसका धंडा चलता है जब आप हात दिखाते हो जब आप अपने भविस्य के बारे पूछते हो तो भविस्य देखने वाला वो आपको मांसीक रूप से डगा देता है और फिर कहता है कि कुछ पैसा दोगे तो मैं इसका उपाएं बताऊंगा वो मांसीक रूप से ढला के लिया हुआ चंदा होता है और एक होता एक लालच का चंदा यह र लालच का चंदा है कि आपको कहीं यह उमीद हो गई का आपको पैसा इससे मिलेगा कोई काम इसका हमारा काम ये कर देगा, हमारी बात कुछ हो जाएगी, तो वो चंदे के रूप में उससे चंदा ले ले रेते हैं, ताकि लोगों को ये उम्मीद रहती है जो चल रहे हैं जिनके फुल टाइमर काम पर लगे हुए हैं उनको फूर्टी सिक्ष्टी का कमिस्न मिलता है कि आप पूरे दिन में अगर दस हजार रुपए खटा करोगे तो चाल हजार तुमारा और च्छाजार तुम्हें तो लोगों ने करोड़ रुपए खटे कर लिए जबकि किसी मिसन मुव्मेंट को चलाने के लिए ज़्यादा पैसी की आप सकतर नहीं हैं लोगी तो इखटे करने हैं पर लोगों ने बैंक बिलेंस बना लिए यह फुल टाइमर जो हैं यह इतना शातिर होते हैं चंदा इखटा करने में कि जब यह आते हैं तो आपको को करेंगे करेंगे बावा साथ को करवान हो इसकी कहानी उसके और प्र बोड़ाइगे फिर थोड़ा पैसा जाने में उनको तंका मिलती है साथ यूंको एपरिशेस्टन यानि कम सर्व मिलता है दौनों तरह से चलता है छो खाली तनका उसको छलता है कोई उत् dove के विकारी है जो यू- accessible होते रहे हैं वो हर वक्त आपसे कुछ ना कुछ माँचत रहें जो यूटुब पर हमेंसा आप से पैसे मांगते रहेंगे, मेरा यूटुब बंध हो रहा है, मेरा यूटुब सुरू हो रहा है, कोई व्यक्ति अगर उनसे जाता है, वो जा के कहता है, और आप बड़ा अच्छा काम करें हम आपका काम को प्रसंदा करते हैं, और वो आसामी भापते ही कहते हैं, अरे मेरा मॉबाइल खराब हो गया है, आप मेरे को मोबाइल दिला सकते हैं. एक केस मेरे पास आया, एक बहुत बड़ा आदमी, जो पहले कभी चोटा सा था, जो बिहार का है, उसने किसी से मॉबाइल ले लिया. वो बंदा है, वो हमारे यहां मीटिंग म नहीं तो उसने का जी A.T.M. से दे के तो खिरा जी मैंने A.T.M. से निकाल के इसको चौबिस या रुपया दिया और अगले दिन मैंने देखा कि ये किसी और से मुवाल मांग रहा था और उसके साथ सरा भी पी रहा था रा था मैं अब इतना दुकी हुआ मांसी नूपे है इत इससे उनको परिशानी है, जो सच में परिशान है, क्योंकि जो सच में परिशान है, वो सरम के मारे कहनी पाते हैं, बेसरम लोग रोज मांग मांग के, चंदे मांग मांग के, रोज ले आते हैं, और रोज वो अपने चैनलों पर मांगते हैं, ये चलता रह जाता है, और एक हो कोई और चंदा लेते हैं पॉब्लिक से यानी किताब की कीमत मी लेंगे और चंदे लेंगे किताब चापने का पैसा भी ले जाएंगे इसके अलाबह और乐ी बहुत सारे चंदे के थंदे हैं चंदे लोग ले रहे हैं हमें कोई दिक्कत नहीं पर अधिकार क्यों ले गए यह जो 2900 जो टुकड़े हैं जो चाल लाख टुकड़े हैं जिनको आप संग्धन बोलते हो इन शक्टन को चलाने वाला जो फूड़ पाइप है इनको चलने वाला जो भुजन का pump है जो पाइप है जो इनकी food chain है जो इनकी supply है जिसे जीवित रहते हैं वो चंदा है और चुंकि चंदा इनको लगातार मिलता रहता है पैसा लगातार मिलता रहता है इसलिए ये बंद नहीं होते और ये बंद नहीं होते तो ये अलग लग टुकड़े हैं तो ये टुकड़ो इसतनी समयदान में इस्टेदारी भावासाब लिखे गए हैं, ले जाओ अपनी हिस्सेदारी जब तक नहीं मिलेगी, जब तक ये ठुबड़े ओलग अलग रहेए हैंगे, जिनको संक्षन कहते हैं, और जब तक ये ठुब्रे इनको रसत मिलती रहगी जब तक इनको खाना मिलता रहेगा जब तक इनको चंदा प्लाइन कायटनी जरूरी है क्योंकि दो तरीके हैं इन संग्ठनों को एकटा करने के लिए पहला तरीका है रुक्वेश्ट करने का वो हमने करके देख लिए रुक्वेश्ट नहीं मानते हैं तो जोड़ जवस्ती करें तो जोड़ जवस्ती के लिए हमारे पास में ना साधन हैं ना हमारे पास में फोर्ट से हैं और ना ही हमें अभावा साथ आप कहते हैं कि आपने बल प्रियों करना है इसलिए हम डंडे के बल से या जोड़ जवस्ती से इनको एकटा नहीं करना चाहे तो फिर दूसरी जो अंतिम बात है वो बची हमारे तब इसलिए उसने आज मुझे लड़ाई की क्योंकि ये सेंटेंस हर आदमी के कान में पहुंच चुका है और आप लगाता इस सेंटेंस को बोलते जा रहे हैं, बताते जा रहे हैं, पोश्च बनाते जा रहे हैं, वीडियो बनाते जा रहे हैं, लिखते जा रहे हैं, तो उनक संग्ठन संग्ठन को इखटा करते हैं संग्ठन को इखटा करते हैं भय दे readings करोगे तो Spin यह को कहे कि संग्ठनों को आप इसा क्यों कहते हूं अरे भाई संग्ठन को तो हम बहुत कम कहते हैं, आप दुनिया में किसी भी आडमे को बठालो, किसी भी एटालो, किसी काले को अफरीका से लिया ओ, किसी गोड़े को लिया ओ, किसी जापनी को लिया ओ, और उससे यह पूछो, कि एक ही विचार धरा कि अगर 29 लाख संग्टन हो तो उसे फायदा होता है या नुकसान होता है हमारी तो छोड़ो बात किसी भी किसी भी दुनिया के आदमी से फिलोस्परस जानकार से पूछो कि तेरे देश के अगर 29 लाख टुकड़े कर दे जाएं तो तेरे देश को से कहना चाहिए को पूरे जोड से कहना चाहिए जब लोग है वह समझ जारहे हैं वह समझते जा रहे हैं और नेटा की बढ़ी-भारी नेता है तो गार्टी ली हुई है समाज के खटा करने की और नेता तो अपनी फेलियर को कैसे कहे कि समाज खटा नहीं हुआ समाज तो वरबाद हो गया त्रकुरे क्या यह जो इगो उसके साथ है वो जाने उसका काम जाने पर हमें अपना काम बढ़ा देना चाहिए इसलिए यह जो गोल्ड नंबर दो जो रूट दो है कि ना चंदा लेगे और ना चंदा देंगे यह इतना जबर्जसथ है इस पूरे समहण संग की आज के समय की यह जान है आज के समय के यह प्रान भाई है अगर आप इसकी सांस तेज लोगे तो आपके उससंद जाए गी तो आप जल्दी ठीक हो जाएंगे क्योंकि लोग तेजी से इखटे जब होंगे जब उनको रोकने वाले लोग मारे जाएंगे ऐसे ऐसे संग्ठन है जो संग्ठनों ने अपने लोगों को रोक रखा है कि आपको समर्संग की मिटिंग में नहीं जाना है ना ही समर्संग की बास सुनी है ना ही समर्संग की वीडियो है और अगर समर्संग की वीडियो यहां आ गई तो आपको निकाल जाएगा ऐसे ऐसे लोगों ने पर पंच रशे हुए हैं और जैसे जैसे आप आगे बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे यह और आता जाएगा क्योंकि कोई भी मरना नहीं चाहता जितने भी संग्ठाने यह मरना नहीं चाहते पर इनको मरना पड़ेगा क्योंकि यह मरेंगे नही तो हमारे बच्चे बचेंगे नों तो इनको मरने के लिए हम जरूती नहीं है और या फिर आप अपने आपको सोचो और अपने कारे करताओं को मुक्ष रो राजात रो उनकी सोच को खोलो सम्विधान ने का है कि अभीव्यक्ति की आजादी होनी चाहिए आपने अपने कार्य करता की अभीव्यक्ति की आजादी पर ताला लगा दिया उनको बोलने नहीं देते उनको कोई काम नहीं करने देते उनको एक खटा नहीं होने देते किसी को एक खटा नहीं होने द नुक्ति है नहीं क्योंकि संग को ही नमन करना पड़ेगा संग को ही नमामी करनी पड़ेगी संगे ही सकती होती है जो जो जुड़े हैं जहां जुड़े हैं वो जीते हैं दुनिया में जिनोंने संग बनाए हैं वो बड़े मौज ले रहे हैं वो मजा ले रहे हैं वो हर चीज नहीं है जो आशंग है वह हमईसा पिटेगा यानि कि जो इस एक रहेंगे वह हमसा पिटेंगे और जो अलग लग रहेंगे में यह नियम है दुमिया आख किछी समय की चीव राजा थे हम सैना थे हम थे हम भगवान राजे संग का वही model वही समिधान फिर दिया है जो हमारा पुराना था और वही हमारा लीडर है पुराने नियमी बावा साब में उसमें डाडाले हैं तो वो भी समिधान ये ये कहता है कि हमको एकटा होना है हम रिपब्लिक हैं गरतंत्र हैं गरतंत्र का मतलब है कि एकटे होन है हमको बचना है इसलिए हमको बहुत अबहुत करा है आप सब्सक्राइब है और करेंगे नहीं पड़ेंगे लो ते रो बहुत सारे भाशन बाज आए चलेगे बहुत सारे concept जैने वाले आए चलेगे आप माईक उठा लो बावा साब ने यह कहा बावा साब ने यह कहा कान हमारे पक गए पर बावा साब मरना है तो अलग लग रहो और अगर जिंदा रहना है तो संगे सकती है संग में आना ही पड़ेगा यही हमारी जीत है यही हमारा नियम है और यही हमारा golden number 2 है आप अच्छा इसका तट्टा मालो के हमारा golden number 1 क्या है 2 क्या है क्योंकि हमको संग के वारे में यही बताना है आगे और यही हम चलेगा इसको डब्लब्टर के धन्यवाद संगंग नमामी आप सभी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हीं की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूझी आपकी है धन्यवाद संगं सरेण गच्छामूँ संगं सरेण गच्छामूँ दूथियं पी गुद्धं सरेण गच्छामूँ दूथियं पी गुद्धं सर्नं गच्छामूँ दूथियं पी दम्मं मर्सेण गच्छामूँ दूथियं पी दम्मं सर्नं गच्छामूँ दूथियं पी संगं सर्नं गच्छामूँ दोखियं पी सन्यम सर्णं गच्छामी, तर्तियं पी बुद्धं सर्णं गच्छामी, तर्तियं पी धम्मर्सं गच्छामी, तर्तियं पी धम्मं सर्णं गच्छामी, तर्तियं पी सन्यम सर्णं गच्छामी, तर्तियं पी सन्यम सर्णं गच्छामी, तर्तियं पी सन्यम्मर्सं गच्छामी, तर्तियं पी सन्यम्मर्सं गच्छामी, तर्तियं पी सन्यम्मर्सं गच्छामी, तर्तियं पी सन्यम्मर्सं ग झाल